तो आज प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का जन्म दिन भी है और दिन भर से बड़ी खबरों का आज जिक्र भी हुआ है रवीवार है अमूमन रवीवार के दिन बड़ी खबरें आज के दिन आई हैं क्योंकि कल से संसद का विशेश सत्र जो है उसकी शुरुआत हो रही है और संसत भवन के ऐसे में आज हमारे साथ बातचीत करने के दो महमान हैं क्योंकि सरवदल ये बैठक भी चल रहा है तो ऐसे में वहां से क्या कुछ निकल कराएगा बैठक में क्या आउटकम निकलता है और साथ ही क्योंकि परसों से नए संसत भवन में कारिवाही होगी तमाम चीजें संसत की वहां चलेंगी उसमें हम बातचीत कर लेते हैं हमारे साथ दो महमान जुड़ गएं सबसे पहले हमारे साथ जो दो महमान है उसमें सबसे पहले कॉंग्रेस के हमारे साथ जो महमान है रतनाकर जिंग है रतनाकर सिंग नेता कॉंग्रेस के अश्विनी शाही है नेता बीजेपी के हमारे साथ बहुत-बहुत स्वागत आप सभी का और साथ ही कल से नए संसद भवन पर सबकी नजर होगी क्योंकि इतिहास बदलेगा वहां से कारेवाही होगी विशेश सत्रकल से है कहा जा रहा है कि परसों से क्योंकि गनेश चतुर्थी भी है तो परसों के दिन से वहां से तमाम कारेवाही अब नए संसत भवन से ही की जाएगी अलाकि आज ज़ंडा वगेरा वहां पर जो देश का ज़ंडा है वो वरतनाकर जी कंग्रेस के मनेता. देखे पृतिजी स्रिष्टी के रचनाकार और नए हिंदुस्तान के रचनाकार दोनों का आज जनम दिन है सराप्रथम आपको रतनाकर जी को आपके चैनल के मद्यम से हमारी सब्सक्राम नाएग. संजोग देखिए ये महा संजोग है कि स्रिष्टी के जो सिल्पकार हैं उसी दिन आधुनिक भारत के सिल्पकार का भी प्रादुरुभाव हुआ जनम हुआ और आज देश जो है किस तरीके से गर्ब से उनक्या जनम दिन मना रहा है आज नई संसत पर चर्चा हम लोग काफी कर चुके हैं आज जो एक विस्वकर्मा जी के जैंती पर जो सिल्पकारों को 13,000 करोड के उसे एक योजना चालू की गई है देखिए किस तरीके से चोटी चोटी चीजों को बड़ा किया जाता है पानी प्रधान मंत्री जी ने बताया कि वो बहुत पहले बुर्सेल्स गहे थे वहां किसी ने बताया उनको कि यहाँ पर हाथ से बने हुए चीजों की ज़्यादा मांग है तो वो योजना 35 साल पहले से उनके मन में आकार लेते लेते आज जो है आकार ले गई और आज उसको उन्होंने विसकर्मा पूजा के दिन आज उतारा धरती पर कामगारों को ट्रेनिंग दिया जाएगा ट्रेनिंग देने के बाद कुछ और उनको पैसे दिये जाएंगे ज इन्हीं को मैं इनकी बात कर रहा हूं इन्होंने एक पोस्ट जाला है उसमें इन्होंने अपनी प्राणवाय निकाले हैं कि कुछ दे रही सकते हैं तो यहीं अरे भाई कम से कम एक साधुवाद बनता है आज उन लोगों को कितना अच्छा लग रहा होगा जो छोटे-छोट माद दिवास से ठीक है लेकिन बैठक भी तो चल रहे हैं अभी क्याबिनेट्स के मंत्री भी वहाँ पर हैं तमाम दलों के नेता हैं तमाम दलों के नेता हैं वहाँ पर सब नेता हैं वहाँ पर पक्षके वे पक्षके कल भी बड़ा दिन है तिहास एक दिन है क्योंकि कल वि प्रश्वना देता हूं और यह कामना करता हूं कि ऐसे ही वो देश की सेवा निरत्तर करते रहें लेकिन विपक्षोने के नाते हमारा कुछ प्रस्थन होता है जो जरूर हम उस प्रस्थन को जरूर पूछेंगे जिस प्रकार आज विसकर्मा योजना की ये चर्चा कर रहें अगर जन हितकारी होती तो बिना लोन के बिना ब्याज के लोगों को फंड आउलेबल कराती और उनके रोजगार को बढ़ावा देने का काम करती और रोजगार के स्रिजन क्या आउसर क्रियेट करती मतलब रोजगार बढ़ाने का काम करती लेकिन ये सरकार कहीं पे भी रोजगार स्रिजन का कोई आउसर प्रदान नहीं करती है प्रदान मंत्री रोजगार मेले कायो जन कर रहे हैं अभी भी मध्याप्रदेश में पिछले महीने उन्होंने 40,000 कैंडिडेट्स को रोजगार मेले में आवेदन वो दिया है उन्हें पत्र दिया है प्रिती जी देश में 30,000,000 हर महीने की बात है ठीक है 30,000,000 आपका कैलकुलेशन है जो भी आपके पास डेटा ठीक है वो लेकिन आप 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 जो बस जो सरकार कर रहे ही रोजगार मेला लगारी राजवार तरीके से उसे भी तो आप देखेंगे न आधी अधूरी जानकारी देना और पूरी जानकारी देना दोनों में अंतर होता है आप कहते हैं कि प्रतिवर्श दो करोड रोजगार देंगे और महत 40,000 आप रोजगार का प्रस्थि पत्र बाठते है इसको क्या का आ जाएगा 140 करोड देशवासी है अरे मैंने तो एक्जांपल दिया पिछले महिने का उससे पहले भी उन्होंने कई सारे पत्र दिये हैं तमाम परिशाट्चियों को प्रतिवर्श देड़ लाग दो लाग से ज़्यादा रोजगार इनोंने दिये ही नहीं है आज अगर दिये होते तो बेरोजगारी 45 सार में सर्वदलिय क्या होगा विशेश आज विशेश सर्वदलिय बैठक भी है अश्विनी जी क्या होगा उस पर भी तो फोकस कीजिए ना प्रधान मंतरी के जन्व दिवस पर इतनी सारी चीज़ें है साथी आज पूरा का पूरा आप देखिए जितने नेता गण हैं सब काम कर रहे हैं किसी को अज संड़े की चुटती नहीं है ऐसे में कल जरूर कुछ बड़ा दिन है कल कुछ होगा परसो कुछ होने वाला होगा इसलिए तयारी लंबी है इस पर क्या कहेंगे आग जी पृती जी देखिए जब धी विशेश सत्र बुलाया जाता है किसी विशेश परंग से बुलाया जाता है एजेंडा कांग्रिस मांग रही थी सरकार ने एजेंडा उनको बता दिया है सरबदली बैठक आज हो रही है सर्वजली बैठग में काफी कुछ चीज़ें और खुल कर सामने आएंगी और बिजनस एडवाइजरी कमिटी के एजेंडे की बात जब होगी तो ये कल के उसमें पता चल जाएगा आज से की और क्या-क्या चीज़ें होने वाली है हाँ मगर देश जो आउट आफ आडर हो गया था देश में बहुत सी विसंगतियां आ गई थी उसको दूर करने का समय है हो सकता है कयास लगाए जा सकते है कि क्या होगा कुछ बिल लंबित थे महिला और एक्षन बिल जिसके ये लोग विरोधी है जिनों लटका दिया था इन लोगोंने एक जगह से पास है वो भी दूसरे जगह से पास हो सकता है बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो रुकी हुई है अभी आने वाले दिनों में बस जादा दिन की बात नहीं है बस हमको तो लग रहा है कि अब दस बारा घंटे के बाद सत्र चालू होगा पांच दिन का सत्र है और इन पांच दिनों में देश को कुछ अच्छी चीजें मिलने वाली है जो भारती जनता पार्टी की मोधी सरकार के नित्रतों में इतिहास में नाम रचेंगी ठीक अब इस पर रियाक्शन में ले लेते हैं पांच दिन का सत्र है डेश को कोई बड़ी चीज अच्छी चीज हांत लगेगी उन्हें सरकार देने वाली है प्रिती जी देखिए अच्छे दिन आएगे जासा तो ये 2014 से ही दे रहें और जाड़े नौ सा लोग है अभी तक देश के लोगों के अच्छे दिन नहीं आए तो ये पांच दिन में क्या अच्छे दिन ला देंगे अरी ये तो इनकी घबडाहत है ये विशेश दसत्र ला करके लोगों को कुछ इस प्रकार जूंदूना कुछ पकड़ाएंगे जिससे की देशवासी वहों का फिर से हासिल करने का काम क्या जा सके नहीं तो ये इतने दिनों से अभी तक ये अजंडा तक नहीं बता पा रहा है तो इनका ढर है और ये डर कहने कहीं साफ दिखता है म बता है कि भी तुछ पास करा भी थे पास करा है आप और ये वहां पर नाकर जी उसमें क्या होगा कौन सी रह नहीं थी विशेश सत्र में सरकार को घरने की सीड़लू सी की मीटिंग भी है हो रही है प्रियंका गांदी है भुपेश बगेल मौजूद है इस ती ड़ए अशो के उपर हम इस सरकार को जरूर घिरने का काम करेंगे जिसमें सरोपर्दम महंगाई और बेरोजगारी है उसके बाद जो है चीन हमारी सिमाओ के अंदर भुश गया है वो ये सारे मुद्दे हैं जो बारती जंता पाइटी कहीं न कहीं इन मुद्दों पे ध्यान न दे करके कभी धर्म पे चर्चा कराती है कभी सनातन पे वक्त अब्य करके और अपने इनके नेताओं का वक्त फिर से आने लगता है तो अनर्गल जो है बातों में लोगों को उल्जा करके रखना देश के मुद्दों से ध्यान हटाना यही भारती जंता पार्टी की महारत है और हम व अपने बिल्स को लाइए पास कीजिए पारित कीजिए आपका लेकिन हम अपने चीजों को लेकर के विशे सत्र करें हम वहां जानने वाले हैं अगर विपक्ष का काम क्या है वहां हला करेगा और हला करके वाक आउट करेगा तीसरा कुछ तो है ने पिछले कई सत्र जो है इस बार देखिए विशे सत्र बुला लिया गया तो बाहर का वो टूल करते थे ये लोग कभी CAA है कभी कुछ ग्रेटा थनवर्ग है कभी सोरेश चचा का पैसा है बहुत सी चीजें चलती थी लेकिन वह अभी टूल किट सेट नहीं हो पाया क्योंकि ये विशे सत्र अचानक बुला लिया गया और अब देखिए इन लोगों का प्राण वायु न दिख रहा है हर्याना पंजाग छत्तिस गाड राजस्थान यहां के कम से कम एक दर्जन से उपर नेता जो है पार्टी चोड़ने की तैयारी कर रहा है यह लोग अपनी चीज देख रहे हैं वहां उस CWC में कुछ देश के लिए नहीं है देश के लिए तो मोदी जी इस समय अपने आपको देश के लिए कांग्रेस कहां सोच रही है कांग्रेस अपने लिए वहां किस तरीके से बचाएं अपने राजस्तित को हम कैसे बचा लें वही अस्तित बचाने की लाई हो रही है वो चाहिए CWC के माध्यम से हो या आप देखिए मुंबई में बैशक हुई एजेंडा से किवा सानातन पर अटैक हो गया और सानातन को मिटाने की बात हो सुरू हो गई इंडिया लाइंस की तो यह सब चीजे देखने की लेकिन अश्विनी जी बहुत एक सवाल एक सवाल ह लेकिन वह भी पहुँचे दिया धीरंजन चौधरी इतने बड़े कृट्शे मतलब आप लोगों को वड़ा कृटिसाइज किस तरीके से करते हैं आपको पता है लेकिन वह भी पहुँचे तमाम लोग वहाँ पर पहुंचे लेकिन मीटिंग सरवदलिये मीटिंग करना सरव उसमें सरवदली बैठक होती है और सबसे चर्चा होती है कि यह चीजें हम रखने जा रहे हैं और इनमें आप लोगों का भी सायोग चाहिए अब विपक्ष के उपर है कि देश के अच्छे कामों में सायोग करेंगे या मारीच और सुभाहु की तरह उसमें जो है बिगन फैल बताएंगे अब वो उनके उपर है क्या कर रहे हैं वो अब यह आने वाला कल बताएगा पांच दिन बताएगा यह क्या करेंगे क्योंकि दो देखिए दो हजार जो है बहुत अच्छे अच्छी चीजों को लेकर आया है हम हिंदुस्तान को कहां ले आकर खड़ा की हैं कि अधिर रंजयन जी जो भी खड़गे साब है कि सब लोगों को बुलाया गया पता नी शायद हो सी डबलू सी में आय थे मैं कंफर्ण नहीं हूं लेकिन सारे दलों के वहां आये हैं सब के सामती की चर्चा एक बार होती है रदनाकर जी से भी बात कर देखिए सर्वदली बैठक है बीजेपी की तरफ से अपनी बाते रखी जाएंगी आप लोग भी पूछेंगे के भाई आपने विशेश सत्र बुलाया है क्यों बुलाया है अचानक से सिर्फ संसत को शिफ्ट मतलब संसत की पूरे कारे को संसत को इस संसत से नहीं संसत में शिफ्ट करना ही क्या विपक्ष सरकार के मनाने पर उनकी बातों पर आकर मुद्धों पर बिल्स पर सहमती दायर करेंगी देखिए प्रिती जी हाथी के दाथ दिखाने के और खाने के अलग-अलग हो जबी भी सत्र शुरू होता है तभी ये लोग आपसी सामती में हर चीछ स्विकार करते हैं कि हम महंगाई पर चर्चा करेंगे पिछले ही सत्र की बात है महंगाई पर चर्चा करेंगे बेरोजग जी ने जब महंगाई पर हम सवाल पूछ रहे थे तो मिशिकान दूबे जी ने क्या कहा कि देश में महंगाई है यह नहीं तो यह जो देश में जनता से जुड़े हुए मूंते हैं तो जनता खूज रही है जिन चीजों से उनको एक सीरे से नकार देते हैं और यह अपनी चाहिए क्रिसी कानू ले लिए यह विपक्ष की सुनते कहां है अगर सुने होते हैं तो क्रिसी कानू बिल भी जो लेकर कि आये उसको वापस करना पड़ा तो कहीं ने कहीं यह संशाबल के आधार पर पारिद कराया विपक्ष को आप सम्मान दिजिए विपक्ष के साथ चर सब्सक्राइब करें दिखाने के लिए बैठें लेकिन मन नहीं मिलेगा आपका जो जंडा है वो आप करेंगे भले देश हुषित में कोई बिल होगा तो भी क्योंकि आप सर्वदली मीटिंग में दिखाने वाले दान्त की तौर पर बैठें वहां पर जा कि आप हला करेंगे ये कह रहे हैं क्या रणनीती होगी कुछ पता आपको रणनीती क्या होगी अगर कुछ अपडेट तो बताइए रणनीती में अभी हम लग सरकार जो चीजों को लेकर आ रही है उन चीजों पर हम जरूर चर्चा करेंगे ऐसा नहीं कि हम चर्चा करने से भागेंगे लेकिन कहीं ने कहीं जो जनता से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उन मुद्दों से सरकार क्यों भाग रही है क्यों नहीं मड़ीपूर पे चर्चा किया इन्होंने मड़ीपूर पे हम च्या रहे थी कि प्रधान मंत्री जी आए सदन में और बात करें लेकिन प्रधान मंत्री जी ने एक पूरा बिपक्ष की बात मैं कर रहा हूँ आप प्रिती जी इस समय जो है आप लोग ऐसे जगा बैठे है रिकार्ड सारे आपके पास है आप निकलवा लीजिएगा पुल मिलाकर 10% भी किसी ने बात की हो अगर मणी पूर बिपक्ष के नेताओं ने और अंत में जब माननी प्रधान मंतरी जी बोलना चुरू किये तो ये लोग वाकाउट कर गए और वो लगातार बोलते रहे उसके बाद मणी पूर पर तो हाथी के दात ये है दिखाने के और ये है खाने के और बार ये कहते हैं महेंगाई बेरोजगारी और चीन घुसाया है अरे चीन को तो जवाला लहरू जी ने घुसाया था तब से घुसे हुए है दूसरी बार सदन की अरे रता कर भाई रूग जाहिए सदन की एक बात जो है पृती जी मुझे याद आई है माननी मुख्मंत्री योगी जी उत्तर परदेस के बैठे हुए थे सदन में और इसे इंडी ऐलाइनस के दो नेता मुलायन सिंगा दो जी और लालू परसाध यादो जी डbody करते है साधू बाबा ये साधू बाबा साधू भी रहेंगे और MP भी रहेंगे ये लालू पुरसाद यादो जी के सब्द थे और मेरे पास है मैं आपको भेज दूंगा ये सदन में इस तरीके की चीजें ये लोग किया करते थे क्या कहेंगे ये लोग ये कांगरेशी और यूपीय के लोग माननी मुखमंत्री को जो सामसत थे उसमें चले जल्दी से रतनाकर जी का र ला रहे हैं अले हाथी के लाथ इसलिए आज आप असपस तुछे बता रहा हूं पार्टी समाह लिए रतनाकर जी का रियाक्शन ले लेते हैं विछले शारे नौ साल से आम जनता बहुत सारे ऐसे मुद्ध्य है जिस पे आम जनता को रहत देने का काम भार्ती जनता पार्ट अज शांती से स्तर्वदली मीटिंग चल रही है आप लोग भी सर्व सम्मती से एक दुसरी के साथ अराम अराम से जब आप दे सकते हैं बहुत बहुत शुक्री आया तमाम एमान हमारे साथ आपने बातशीत की और साथ ही एक बार फिर से हम सभी की तरफ से प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी को जर्म दिन की बहुत बाध शब काम ना चोड़े सिप्रेक लिखें कहीं मज़ाएं के देख देरी नियोज सट्रेंट इसले